नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी सैमसंग मोबाइल पर आप Gboard Setting कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पे मैं आपको कंप्लीट सेटिंग यहाँ पर करके बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यदि आप Gboard यूज़ करना चाहते हैं आपके सैमसंग मोबाइल पर और आपको Gboard शो नहीं करते तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा दोस्तों, Gboard आपको पाने के लिए और उसके साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर Gboard ऐड कैसे किया जा सकता है ये भी मैं आपको बताऊँगा। Gboard ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या-क्या सेटिंग करने को मिलेगा मैं आपको यहाँ पर ये भी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा जरूर हो जाएगा, लेकिन दोस्तों यदि आप कंप्लीट प्रोसेस और कंप्लीट सेटिंग जानना चाहते हैं तो आपको सिंपली जो है वीडियो पूरा देखना होगा ताकि दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप कम्प्लीटली Gboard का सेटिंग जितने भी है आप उसको कवर अप कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक कर दीजिएगा। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो है Gboard, ठीक है, Gboard आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाना होगा, ठीक है। तो प्ले स्टोर पे दोस्तों यहाँ पर जाइए, उसके बाद दोस्तों आप टाइप कीजिए Gboard। तो यहाँ पर दोस्तों Gboard आप टाइप कीजिए, उसके बाद दोस्तों आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों Gboard। तो आप Gboard यहाँ पे इंस्टॉल कीजिए। तो Gboard को दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल करना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों आपका जो सैमसंग का मोबाइल है उसमें Gboard डिफ़ॉल्ट नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारा फ़ोन होते हैं उसमें Gboard दिया जाता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो आपका सैमसंग का मोबाइल है उसमें आपको Gboard नहीं मिलेगा। तो आपको क्या करना होता है दोस्तों, आपको सिंपली जो है यहाँ पर इंस्टॉल करना पड़ता है, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद ही दोस्तों आपका Gboard यहाँ पे आप यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम सबसे पहले इसको इंस्टॉल ही कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं Gboard जो है वो इंस्टॉल होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इंस्टॉल होने के बाद ही जाके कुछ सेटिंग्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों इसको कंप्लीट होने देते हैं। यहाँ पर कंप्लीट होने के बाद दोस्तों हम जाके इसको ऐड करने वाले हैं, ठीक है। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर Gboard के अंदर पे क्या-क्या सेटिंग आपको मिलेगा वो भी हम चेकआउट कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा टाइम लग रहा है इसको इंस्टॉल होने में। तो इंस्टॉल होने के बाद ही दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर हम वीडियो को थोड़ा पॉज कर देते हैं जब तक कि ये यहाँ पर इंस्टॉल हो जाते हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों जी जीबोर्ड जो है वो इंस्टॉल हो चुका है, अभी इसको ओपन करते, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ओपन करके कुछ हम यहाँ पर देख लेते हैं सेटिंग्स वगैरह। तो यहाँ पर इनेबल इन सेटिंग्स कर देते। तो इनेबल इन सेटिंग्स करने के बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, आपका जी बोर्ड। तो आप यहाँ पर सिंपली इसको इनेबल कर सकते हैं, ओके कर सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों आते हैं सेलेक्ट इनपुट मेथड। तो आप दोस्तों यहाँ पर जो है सेलेक्ट कीबोर्ड अभी दोस्तों यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम इसको अभी सेलेक्ट नहीं करेंगे, तो इसको हम यहाँ पर जो है आप इसको जो है यहाँ पर डन कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम अलग से इसको सेटिंग करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये हो गया जी बोर्ड इंस्टॉल। उसके बाद दोस्तों आइए हम जाते हैं अपने सेटिंग पर। तो सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है कीबोर्ड का सेटिंग पे आपको जाना होगा, ठीक है। जनरल मैनेजमेंट पे आपको यहाँ पर मिल जाएगा। लैंग्वेज एंड इनपुट पे आपको जाना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड में। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर सेट कीजिए जीबोर्ड। तो उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जीबोर्ड सेट हो चुका है, ठीक है। तो आइए दोस्तों हम यहाँ पर जीबोर्ड का जो यहाँ पर कीपैड है उसको भी हम चेकआउट कर लेते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर किसी भी एक मैसेज को जाके अपना कीबोर्ड को ओपन कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर शो कर जाएगा आपका जी बोर्ड। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपको गूगल सर्च का ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। यानी कि आपका जो जी बोर्ड है वो आपको मिल चुका है। अभी दोस्तों यहाँ पर आप जाइए सेटिंग पर, ठीक है, गियर आइकन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर हर एक सेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि आप लैंग्वेज आप चेंज कर सकते हैं ऊपर से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों प्रेफरेंस पे जाके दोस्तों आप यहाँ पर ये सब सेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि नंबर हो गया, उसके बाद शो इमोजी स्विच की, ये सब, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर शो लैंग्वेज स्विच की, तो आप लैंग्वेज को स्विच करने का जो की रहते हैं उसको भी इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद show emojis in symbol keyboard, ठीक है। तो आप ये सब सेटिंग यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन भी मिल जाता है जो कि लेआउट का। तो यहाँ पर दोस्तों आपको one handed mode keyboard use करने को मिलते हैं। उसके बाद कीबोर्ड हाइड आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आते हैं नीचे पे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिया गया है switch to dark theme in battery saver. तो आप जो है भी बैटरी सेवर को यूज़ करते हैं तो आपका कीबोर्ड जो है वो यहाँ पर डार्क मोड हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ये ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर की प्रेस साउंड का ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, साउंड आप यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद आपका फीडबैक ऑन की प्रेस, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपका वाइब्रेशन और जीबोर्ड में जो वाइब्रेशन रहते हैं उसके बाद दोस्तों आप सेटिंग कर सकते हैं। उसके बाद पॉपअप ऑन की प्रेस, ठीक है। तो आप ये सारे सेटिंग यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं थीम का ऑप्शन। तो आपका जो थीम है आप उसको यहाँ पर सेलेक्ट करते कर सकते हैं। आपका जीमेल का यहाँ पर दोस्तों आपका जो जीबोर्ड का कीपैड है उसमें आप इसको ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाता है थीम्स पे भी। उसके बाद टेक्स्ट करेक्शन का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं।
तो आप यहाँ पर दोस्तों ये सब सेटिंग बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आप यहाँ पर दोस्तों अपने हिसाब से सेटिंग कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपका यहाँ पे हो गया टेक्स्ट करेक्शन का सेटिंग्स। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ग्लाइड टाइपिंग का सेटिंग आपको मिल जाते हैं। तो उसके साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको वॉइस टाइपिंग का सेटिंग भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो वॉइस टाइपिंग आप कर सकते हैं और ग्लाइड ग्लाइड टाइपिंग आप कर सकते हैं। तो ये सब सेटिंग आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। उसके बाद आपको डिक्शनरी भी दिया गया है, यदि आप डिक्शनरी पे ऐड करना चाहते हैं कोई भी यहाँ पर दोस्तों, ठीक है, कोई भी नया वर्ड्स आप ऐड करना चाहते हैं अपने भाषा का, तो आप उसको उसको भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है, डिक्शनरी पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्च का ऑप्शन। तो सर्च का जो ऑप्शन है दोस्तों आपको जो जीबोर्ड है उसमें आपको मिल जाता है, ठीक है, सर्च का ऑप्शन। तो इसीलिए दोस्तों ये ऑप्शन आपको दिया गया है। उसके बाद दोस्तों आपका जो जीबोर्ड है उसको शेयर करने का ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं एडवांस का ऑप्शन, ठीक है। तो एडवांस का ऑप्शन जो है दोस्तों यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारा सेटिंग्स मिल जाते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हो गया शेयर यूजेस स्टेटिस्टिक, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हो गया emoji with the physical keyboard, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं शो ऐप आइकॉन का सेटिंग आपको मिल जाते हैं। तो और दोस्तों यहाँ पर आपको एक और सेटिंग मिल जाते हैं इम्प्रूव कीबोर्ड, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है दोस्तों आपको अपडेटेड मिलते रहने के लिए दिया गया है। तो आप दोस्तों ये सब सेटिंग जीबोर्ड के अंदर पे कर सकते हैं, ठीक है। आपको काफ़ी सारा ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं जो कि आप आसानी से सेट कर सकते हैं। और आप दोस्तों यदि आप Gboard Setting करना चाहते हैं, जीबोर्ड यूज़ करना चाहते हैं और क्या-क्या सेटिंग है, तो आप इसी प्रोसेस को यहाँ पर फॉलो कर लीजिए, आपका जीबोर्ड आपका जो यहाँ पर की है उसमें सेट हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसी प्रोसेस को फॉलो करके जीबोर्ड को सेट कर सकते हैं। तो मुझे मेरे दोस्तों आपको जो वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.